अनकेडमी लाया है आल इंडिया मॉक टेस्ट फोर CSIR UUC-NET 2022 complete your final revision for CSIR with आल इंडिया मॉक टेस्ट फोर CSIR UUC-NET 2022 यह start है आपका 23rd January 2022 से और यह चलेगा 6th February 2022 तक curated by top educators, cover your entire syllabus, experience, actual exam like settings, win amazing vouchers identify areas of improvement with detailed analysis and video solution you can enroll it now by going to the link given in the description of this video hello friends welcome to channel Master of Botany again मैं हूँ आपको दोस्वे रेकमार सिंग, few of IC में हम जो है उनके members के बारे में आपको बता रहे थे और उसमें हमने चार members लो है लगबग खतम कर दिये हैं और उनके MCQs भी हमने आपको provide करा दिया था mostly जो इनके general characteristics है और reproduction है यह same है और अगर आप एक का अच्छे से समझ जाते हैं तो दूसरों के बारे में पढ़ने में काफी आसानी होती है तो आज हम बात करेंगे laminaria के बारे में laminaria एक marine alga है जिसे कि आपको पता है they are mostly marine few of IC की जितने member होते हैं वो mostly marine होते हैं brown alga है यह अगर हम बात करें species का तो worldwide जो है species about 40 species है laminaria का plant का अगर हम थैलस की बात करें तो यह जो plant होता है दो मीटर या उससे भी जादा लंबा हो सकता है तो यह macroscopic होता है means आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि कितना बड़ा है ठीक है दो मीटर से भी जादा बड़ा हो सकता है और अगर हम बात करें इसका जो तैलस है यह differentiated रहता है laminar यहाँ पे जो आप portion देख रहे हैं यह laminar है फिर एक च्वड़ा सा stripe रहता है stripe के through यह hold fast से जुड़ा हुआ होता है और hold fast जो है इसको help करता है substratum जो होता है जिसे rock surfaces उससे attach होने के लिए अब यह जो laminar होता है यह यह या तो single हो सकता है या तो divided होता है बहुत सारे segments में अगर हम single species की बात करें जहांपे laminaria진 साहिकारिना एक example है जहांपे इसका laminar सिंगल होता है वहें laminaria digitata और clustonai जो है दो species हैं laminaria के जहांपे जो यह आपका laminar होता है यह बहुत सारे मतलब इसमें segments होते हैं अगर हम internal structure की बात करें मतलब आप इसको cut करेंगे तो क्या internal structure आपको देखनों के मिलेगा तो अगर आप lamina का करेंगे जिसको blade भी भोला जाता है तो सबसे बाहर का जो वो portion रहता है उसको हम meristoderm बोलते हैं फित वर सा अंदर की ओर जाएंगे तो cortex मिलता है और central portion इसका medula कहलाता है वही internal structure जो type का होता है वो जो होता है same structure ही सो करता है वहाँ पे भी meristoderm cortex और medula आपको मिलेगा लेकिन important feature क्या है इस type का कि वहाँ पे आपको cortical reason में जो cortex reason है वहाँ पे आपको cross connections और trumpet high fee दो चीज़े unique मिलती है इस type में तो आप ये चीज़े याद रखिएगा growth की अगर हम बात करें laminaria की तो बढ़ता कैसा है तो आप देखेंगे यहाँ पे intercalorie मेरे में stem होता है जो की lamina जहां से type से joint होता है वहीं पे पाया जाता है और इसकी वज़ा से lamina में इसके growth होता है laminaria के reproduction की हम बात करने इस picture जो आप देख रहे हैं इसके बारे में अभी आप समझेंगे और यह भी जो plant दो मीटर का होता है जो मैंने बताया यह भी अभी इस पर आप कह लिए तोड़ा सा प्रस्वचिन है कैसे मैं आपको आगे बताता हूं क्योंकि हम बात करते हैं laminaria की यह sporophyte की बात हो रही है कि gametophyte तो यह sporophyte की बात हो रहे है जो दो मीटर होता है वहीं अगर हम बात करें इसके gametophyte की तो बहुत छोटा होता है यह microscopic structures होते हैं जो कि यहां पर आप देख रहे हैं वो क्या होते है sporophytic gametophytic structures वो हम पढ़ेंगे reproduction में reproduction पर हम आते हैं reproduction में तीनों method involved है vegetative asexual or sexual, vegetative reproduction की बात करने तो यहां पर stolons बनते हैं जो की hold fast पे बनता है ठीक है तो stolons की वज़ा से इनका vegetative reproduction होता है asexual reproduction की बात करने तो juice force के द्वारा यहां पर इन में asexual reproduction होता है जो की बनते है unilocular sporengia पे और यह जो unilocular sporengia है यह group में attach रहते हैं जो इसका lamina आप देख रहे हैं यह sporophytic thallus वाला यहां पर दोनों side जो होता है इसके lamina पर group में unilocular sporengia होते हैं तो ध्यान बहुत सारे juice force बनते हैं तो जैसा कि थैलस हो गया यह sporophytic thallus और इस पर juice sporengia बनेंगे group में juice sporengia के अंजर meiosis होगा बहुत सारे juice force बनेंगे क्योंकि meiosis हो रहा है इस वजह से juice force इनके haploid होंगे और जब यह juice force जो haploid है यह grow करेंगे तो पूरा जो आपका यह unilocular sporengia थ इसे जितने भी जिसे आप juice sporengia भी बूल सकते हैं तो जो juice sporengia इससे half juice force निकलेंगे वो germinate करके male gametophyte बनाते हैं और half जो होते हैं वो female gametophyte बनाते हैं अब यहाँ पे खास बात यह है कि यह हम sporophytic thallus की बात कर रहे थे means जो diploid होता है इसी पे आपका यह unilocular sporengia या juice spore sporengia बनता है जिनमें juice spores बनते हैं meiosis के बाद क्योंकि juice spore आपका haploid है तो जर्मेट करके क्या बनाते हैं gametophyte बनाते हैं टेक male और female gametophyte अलग-अलग होते हैं और दोनों जो gametophyte हैं वो microscopic structure हैं केवल कुछ cell के बने हुए होते हैं filamentous होते हैं और heterotrichus इनका structure होता है यहाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो नीचे वाला photo है यह लैमिनारिया का sporophyte है टिक डेपलॉइड यहाँ पर cells होते हैं और यहीं पर जब juice sporengia इनके यह लैमिना पर बनता है ग्रूप में juice post release होते हैं haploid juice post तो यह grow करके बनाते हैं जो कि आपका यह देखिए male है यहाँ पर छोटा female है दोनों show किया हुआ है पर आप इतने अच्छे से इसको differentiate नहीं कर सकते हैं पर यह microscope है तो आप देख सकते हैं कि sporophyte और gametophyte में clearly अंतर है जैसा कि आपने देखा था कुछ में आपने पढ़ा होगा isomorphic type का alternation of generation मिलता है isomorphic मतलब आप sporophyte में और gametophyte में अंतर पर नहीं कर सकते हैं जैसे डिक्टी ओटा में आपको देखने को मिला था ठीक किवर साइट लॉजिकल जो study होती है उसके basis पर जब आप देखेंगे इक उसमें कितना प्लॉइडी कितना है तब ही आप बता सकते हैं लेकिन लैमिनारिया में जो sporophyte थालस होता है वो दो या और female reproductive structure से है और जो male reproductive structure है वो male gametophyte पर बनता है जो female reproductive organ है वो female gametophyte पर बनता है sexual reproduction हम देखेंगे तो यह उगेमस type का हुता है और plant यहां पर diiceus होते हैं कुछ cells होते हैं ये जो male और female gametophyte plant body है microscopic इनके कुछ cells जो होते हैं वो sex organ में transform हो जाते हैं male gametes बनेगा male gametophyte पे और female gamete बनेगा female gametophyte पे अब जब male और female gametophyte बन जाएगा दोनों के दोनों release हो जाएंगे ठिक बाहर और fertilization इस वज़े से इन में external होता है anthrozoid जो होता है क्योंकि और एक release कर दिये जाते हैं वह एक खास बात और है ध्यान देने योग चीज़े कि यहाँ पर जो एक होता है वो जो उगोनिया का wall होता है उससे जो है उसी पर rest करता रहता है means बाहर तो निकलता है उगोनिया से पर एकदम से water में release नहीं किया जाता है वो गोनियल wall से वो सोड़ा सा चिप का सा रहता है तो आपका anthrozoid आएगा वो जो एक है उसको fertilize करेगा और फिर जाइगोट बनेगा वहीं जाइगोट में होता है mitosis, meiosis नहीं होता ठीक, zाइगोट में mitosis होगा, mitosis करेगा तो ploid ही इसका diploid ही रहेगा और ऐसे ही फिर यह जो आप structure देख रहे है diploid thalus laminaria का बन जाता है तो पूरी कहानी आपको समझ में आ गई, जब diploid laminaria आ गया इसी के जो thalus में दोनों साइड है, unilockless porangia बनता है, इसी में haploid जो spores बनेंगे फिर वो germinate करके male और female gamitophyte बनाएंगे, male और female gamitophyte से male gamit और female gamit बनेगा जोनों fuse करके zाइगोट बनाएंगे, zाइगोट फिर से grow करके diploid laminaria का thalus बनाता है, यही इनका life cycle है अब खास बात किया है, gamitophyte और sporophyte जिसके मैंने बोला laminaria का, यह morphologically dissimilar होते हैं क्योंकि यहाँ पे आपने देखा sporophyte जो है, दो या दो से ज़ादा मीटर लंबा होता है, और gamitophyte जो stage होता है, वो microscopic होता है ऐसे life cycle को जहाँ पे sporophyte और gamitophyte जो होता है, dissimilar होते हैं, उनको हम heteromorphic type of alternation of generation बोलते हैं तो अगर question आता है, heteromorphic type of alternation of generation, laminaria आपको option में मिलता है, तो आप जाएंगे laminaria के साथ तो कुछ चीज़े हैं, यह याद रखिएगा आपका, यहाँ पे laminaria type hold fast होता है, और जो cortex होता है, इस type वाला वहाँ पे cross connections और trumpet hyphy भी मिलता है, growth यहाँ पे intercalorie meristim के द्वारा होता है visibility reproduction stolons के द्वारा, sexual reproduction juice pores के द्वारा, haploid juice pores के द्वारा, और यहाँ पे male female gamitophyte हैं, वो microscopic filamentous होते हैं, और यह heteromorphic type of alternation of generation show करता है दो MCQ है आपके लिए यहाँ पे cable, जो mostly आप देखेंगे, बनारसिंदी निवस्टी में पूछा गया है, in which one of the following isomorphic alternation of generation does not occur इन में से किस में isomorphic alternation of generation नहीं होता है, एक्टो कार्पस, अलवा, ड्रपनॉल डियॉपसिस और laminaria second question है कि iodine किसे से मिलता है, जिलिडियम, अलवा, ग्रेसिलारिया या लमिनारिया, तो जो पहला वाला है, इसका answer laminaria होगा क्योंकि इसमें आपने देखा कि यह heteromorphic type of alternation of generation मिलता है, तो इससे आप यह भी याद रखिएगा कि अलवा और डेपनॉल डियॉपसिस में आइसो मॉर्फिक type of alternation of generation मिलता है, ठिक, वहीं iodine जो होता है, यह भी kelp से निकलता है, और keb जो होता है, वो लमिनारिया और से विलाउंग करते हैं, या लमिनारिया है, तो आप उसे option में लगाएंगे, तो यह था आपका जो पूरा few of 5C आपका खतम हो गया, अब नेक्स्ट वीडियो में मैं, जो LG का कोई और special group है, वो लूँगा और उन पे भी आपको notes प्रवाइड कराऊंगा, आप देखते रहे हैं, Masters of Botany, and thank you for watching this video, अगर आप प्रिपेर कर रहे हैं, बैनारस इंज इन्ज इन्वरस्टी के MSC Botany entrance exam के लिए, तो previous 13 years के question paper का solution with explanation, ये book आपको बहुत helpful होगा, इस वीडियो के description में आपको इसका link मिल जाएगा, आप वहाँ से purchase कर सकते हैं, और साथ ही साथ अगर आप बहुत सारे MCQs solve करना चाहते हैं, प्रॉक्स्टेंड, थाउजन, सार एलगी, फंजाई, ब्रायो, टेड दोनों बुक आप purchase कर सकते हैं